कि एक श्टॉल क्या लगा लिया खुद को मॉल का मालिक समझ रहा है सारा सामान तोर दो दुकान नहीं हटाएगा या से रोक तेरा हाथ पाउ तोरता हूँ तेरी तो चोड़ो उसे इन गोटु ने पारी ये क्या आलत शर्दी बिटा सब कुछ तोर दो इस धर्ती पर जब जब पाप बढ़ेगा धर्म का रक्षक न्याय का देवता एलेक्स पांडियन प्रकट होग च्छैने जड़ो टेवता हूँएएगा। पिस्ता बन्यान पहनने के लिए मेरी तरफ देख रहा है पिस्ता खाना जरूरी होता है काक पाट काकट करें चांस आप दिश्क दिश्क पर इंदन पहले सकते हैं तो डूबाट जबाएगा पर इससे पहले कि मैं को प्रीटीव गाली दूनिकल ले दूसरे अक्टर वह यह सब आजा है मैं जांता था इस पंदर से नहीं हो पाएगा इसलिए मैं पहले सही तैयार था असली मर्द की पहचान जो पहने फिस्टा बनिया इस फ्यूचर के सिंगम को फटीचर चूंगम बना दिया इस फिसदी नायक का नाम है शिवा हूलों की बारिश के बीच स्लो मोशन में एंट्री मारने वाला दूसरा हीरो है केके देखने में लगेगा कि ये मंदिर के उस्सों में चीफ गेस्ट है ये बिल्डप इसके लिए नहीं है बलकि डेंगू से मरने वाले आदमी की शव यात्रा का है जनम से लेकर क्रिया कर्म साथ फेरे से लेकर जनाजा तक हर तरह का पैकेज भील है केके का इकलौता उसूल है नो डिस्काउंट्स ये अजाम की दुकान चमिली जैसा ठुमका लगा रहा है नाचो लेकिन भूल मच जाना बॉड़ी आ रही है पीछे नाचो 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 तुम लोगों को फिल्मों में गाने के मीचे जो नाचते ना आजकल तालाब में नहाने के लिए आती नहीं आखे तरस गई तुझे देखने के लिए क्या चल रहा है तेरे बापो ने बातरूम बनवा दिया अच्छा ये तो बता साबूत को अच्छे गुजरती वी लाश की परवा किये दिना केके लड़कियों पे लाइन मारने में मे यही है केके का करेक्टर लेस करेक्टर लेट हो रहा है जल्दी चल कहीं वो फिर आना जाए चल जल्दी चल वाट आपेंड तुम आभी तक गर क्यों नहीं गई किसी ने इस पे एंग फेकने की धमकी दी उसने कहा वो आज यहां आएगा इसलिए वो टरी हुई है एप्रिल हुई कियाँ रहेगा उसने सिर्फ मिन है उससे हर फेस्टिवल में वह आखे तंग करता है कहोन है वो कौन से स्कूल में पढरता है वो स्कूल में नहीं पढ़ता तो क्या वह कॉलन स्प्रुण्ट है नहीं फिर को न हपो बोलो क्रिस्मस को प्रिंसिपल के घर के आगे पटा के भी जलाए ना इसका जुल्म अभी बरदाश के बाहर हो रहा है इसे सबक सखाना पड़ेगा तू टेंशन मतले अगर कुछ लफड़ा हुआ तो मैं देख लोगा काव्या काव्या मेरे साथ डेट पे चलो चिपचाप निकल यहां से यह मेरी स्कूल फ्रेंड है स्कूल हो कॉलेज हो आईटी कंपनी हो पावर फंगे लेने से पास नहीं आएगा अब पता चलेगा अब मेरे दोस्त अब फटपटी पे अभी तुम को दुखाएंगे लें क्यों मुझ्छड को परेशान करें उसको पूछो ना सवाल स्टुडेंट को पूछते हैं मासूम बालों को परेशान मत करो यह लड़की को छेड रहा था यह क्या सुन रहा हूं द होगा यह बस-बस ऐसी डिटी हो गया और कुछ बोलने की सरुड़ू ज़ाओ जाओ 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 क्या यह उसके बाप की शादी में ज्ञाडू मार रहा था अब उस बेटी को प्रपोस कर रहा है चल चिपक के बैट यह तो यह अपनी बाइक को मरसिडी सम खुद समझ जाएंगे अच्छा है तोड़ो तो और तोड़ो तोड़ो तुकड़े कर दो तुमारे बाप के रिमोर्स की दुकान है ना जो रोज लेके आएगा तुससे अच्छे तो भिखारी है जो रोज सौरुपे कमाते हैं आपके पापा ने आपका नाम राजा रखा और आप भिकारियों के पास बेटके यह पूछते रहते हैं कि वह कितना कमाते हैं क्या सोच रहे हो आप यहीं सोच रहे होना मेरा बेटा बद्टमीज हो गया जापर मारूं यह नहीं इसके दोस्तों का बुलावा आ गया कहा रहा है तू अगर घर से निकला ना तो मैं तेरे हाथ पैर तोड़ दूगा सुनायने देरा मना कर रहूना जाने के लिए बाथरूम जा रहा हूं तो उस तरफ है ना यह कहीं नहीं जाएगा मैं हूना यहां पर आप जाए यहां से बि चाहरा शेर्स हो गया है उल्लों को स्टाइल दिखा रहा है चल आजा एली एक ही जगा पर आकर बोर हो गया है भीले पिछले जनम का पुन्या है जो ऐसी जगा मिली ना बीवी ना बच्चे और कोई नहीं शांती से बैट के पी तो सकते हैं कहीं और बैट के पिएंगे तो पकड़ी ले तू भी आ गया क्या वाई लोग सब कुछ लिया ना अटक गया था पेट में गुड़ गुड़ हो रही थी क्या हमारी पार्टी लेट कर वादी चल अगली बार घड़ी आधे गंटे आगे रखना ए चल चल जल्दी आजा पीते ही बाई सब सराय सामने नाचन है उसकी मों हाउस वाइफ है एक छोटा भाई भी है कपका हमने है अच्छा सुनना वह जेरोक्स की दुकान में क्या मस्ट लड़की काम करने आई है यार उसका नाम बताओ गायतरी उसका और मेरा शिक शेक यह क्या कर रहा है शिक शेक तुझे चड़ गई है उनलों का लगों नाम है वशेकिशया नज तो कोई डिक्स्नरी आती ही नहीं है यह जीती जाकती बोरी समझानी पार इंपाいた यह मुड़दा बोरी होती तो शम्हा देऊंदी यह कंड़े हिलाने का मतलब क्या होता है ूसका मतलब है सभी लड़कियों किसने ? यह बहूर कैसे यह बो कुछ भी करूंगा टू मच एक खूल करूंगा ना तो दस पर के अंदर यहां पला जाएगे उसको बोलना मार्केट के रास्ते से आए बोटल खाली होगी यह दो और ले गया करें जिसको भी बुलाना है बुला तेरे मुऊं का बबस बोड़ा कर रहा है अधिर आग्या तुमाशोर बचाते हुए शरब काती यह दरा पकड़ों प्रूंगे है यह दरा पकड़ों पता है अरे अरे अमारा धीला बत्सुरत था उसकी ना के ठीक थात्ती वो भी सुझा जी लेडी बावली कटपा को क्यों वारा ए बदला लेंगे पहले खाली बोटल फेकेंगे फिर छत से चलांग मारके उनको मारेंगे अरे भाई इसे संभाल कर उतारो देखो देखो कुछ खराब नहीं होना चीए एकदम संभाल कर उतारो कि दारूपी के आया है यह सूट के से अनारियल है घर को मंजिश समच के पोड़ रहा है क्या नमस्कार मैं बाजू में चार-चार कोटिया है यह हमारा पुष्टेनी मकान है कोई कभजाना कर ले इसलिए पती के रिटायर होते ही इसमें शिट्टोने आ गए बात कुछी की बात है आप यही पर रुकिए मेरी पतनी की हाथों से कॉफी वनबा कर आपको पिलाता है कॉफी अपने वीवी से ब पानी मिलाएगा उसकी बाद आपको दे जाएगा केबल तो बिल्कुल मत लेना एक लंबी वायर अटैच कर देना सारा कुछ फ्री में देखने मिलेगा और न्यूस पेपर भी मत लेना न्यूस पेपर की जरूरती कहां बढ़ेगी 24-7 आप जो आती-जाती रहेंगी मैंने स जी डांस मास्टर है तुम आना ने डांस देखने अरे रे रे क्या कर रहे हो यह निर्त की कौन सी मुद्रा है इन्हें कमफरटेबल रखो क्या मालो कैसा है कुछ पता है यह पड़ोस में रहने के लिए कौन लोग आए यह किसकी फोटो है यह वही है ना जो गाना-गाके महान संगीत सम्राट पद्मकूल भूशन पंडित दीप सें कृष्ण मुर्ती सर आपके गाने की तो मैं फैन हूं मेरे टीवी में देखा है जरगा के जुनाए ना प्लीज बुरा मतमानना एंग्री ओल्ड मैन है सालों सी गाना नहीं गाया गलाट जम गया है अमारे पीने के अट्डे पर अपना कब्जा जमा रहे है जहां से आए ना उसे वापस भेज दूँगा पार्सल करके वही तो देखो स्कूटी मतलब लड़की भी होगी तुम स्कूटी भी चलाती हो ना मैं नहीं यह तो मेरी बेटी की स्कूटी है वही चलाती है हां लेक्सी हेइग मामा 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 दोस्तों जैसे चकने वाले के बगल में दारू की दुकान वैसे हमारे बगल में सुन्दर लड़की आ गई है मिस यूनिवर्स से भी प्यूटीफुल है जाक गए जनाब टाइम देखा है क्या सारी दुनिया तयार होके काम पे निकल चुकी है और यह महाशे अभी तक जम्हाई ले रहे हैं एक मुर्गा भी रोज सुबे चार बजे उठकर बांग देता है मुर्गे को भरके चार पेक पिला दो उसका बाप भी बांग नहीं दे पाएगा अपकी बात में दम है यह बात करने का कौन सा तरीका है नालायक यह बताओ तुम सुद्रोगे या फिर नहीं सिर में भेजा है या फिर खाली है अच्छा बताओ यह के बीसी का सवाल था क्या आप्शन आप्शन दो में से एक चुन्में कल्यान हमने भाई को समझाना यह तीनों हमेशा अवारा गर्दी करते रहते हैं क्या यह कह रहे हैं वह सही है नहीं तो अगर पापा को बता दिया तो तुम्हारी खाल खिच लेंगे और केके तुम्हारे मन में बढ़ों के लिए सम्मान नहीं है क्या अगर तुम लोगों ने होश्यारी की ना तो सीधे कमिशनर से शिकायद करूंगा चलो में राकर शिकायद करूंगा चल्ड अगर मेरी लेक्सी कर दो उन हमले की पाल मेरी घुनलिष व्यूंग करमदो जई शिकायद करूंगा ठाम नहींग है कर दोसanut है अट्र य होश्य करूंगर ने ह। иваетल ले मैं अचरी हाँ फ्से प्सेट जर रे जल्दी से नहा ले हां जारी हूं तप्पु क्यों पिल्ली की तरह रास्ता खाट रहा है अरे जाके डांस क्लास के लिए कोई अच्छी जगर ढूंडो सुबह से पेपर पड़े चार जाओगे क्या एक बाहर से घर में आता नहीं और दूसरा महराजा की तरह सिंगासन से क्या आपन देदे सोचने के लिए पुरा दिन पड़ाया जाओ भूरो मत जा रहा हूं यह यह भी ना बोल बे क्या हो रहा है किड़की से स्कूटी पे ऐसे नजर रख रहा है जैसे दुश्मन देश पे रख रहा हो 24x7 का CCTV बन गया है तू है अरे अलो खाएगा पिएगा य अरे कड़क धूप है यहां काला हो जाएगा तेरे लिए खिड़की की ठंडगी बैतर है वही आख सेखता रहे वही तेरे लिए अच्छा है अपनी साइट सींग कंडीनूरक तुझे दस मिनिट में जॉइन करता हूं अरे अरे दरो साथ में सुप्टा साथ में मगर प्यार मोहबबत अकेले ही करनी पड़ेगी अ अरे वो लड़की यहां पे है इंक क्यों नहीं है लडकी ने फिर से घर बदल लिया क्या अरे नई श्ड पे सौ रुपे खर्चेया ए मगरी बात सुन घर मत आ पावर के पापा के तबेद कुछ ठीक नहीं है, मैं भी वहीं जा रहा था, तू भी जल्दी आजा अरे, सुन्चो नो, मर्जा धीले के पापा बीमार है? तुक शीव लग गया मुझ खोल के सोने में कितना चलकता है काका, अभी तक टीक आफ नहीं हुए गया, मुझे तो लगा जैसे आपकी टिकेट कट चुकी है क्या सोच के बोल रहे हो, अभी मेरी उम्री क्या है, इतना दम है कि हमाले की तपस्या कर चुका हूँ आपने हमाले की तपस्या की होगी, लेकिन बोर्डिंग पास तो फट चुका है, यम्राज के दूतों को गुस्सा मत दिलाओ यम्राज का हिसाब किताब छोड़ तू क्यों आए ये बताओ आपके टपकनिक की बात की तर कान पे ताला लगा लिया है दीला कि दर एधीला ये आज़ा आज़ा मेरे बच्चे बच्चे खिलोनों की तरह बाल के लिए छीना जप्टी कर रहे हैं तोनों को दो-दो विक बिलवादू एक आका आपके तो उड़ापे में भी बाल है तो इनके जवानी में क्यों चलेगा अरे लड़कियों के देखकर सारे बाल उड़ गए ठीले ठीले सुन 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 विक दे देना वरना कुत्ते इसके पीछे पड़ेंगे तो नहीं ले लेना अरे पापा ये तो छोटी है मेरा अधर टकला भी नहीं देख पर आएगा क्या फ़र्फ पड़ता है टकला जाए उससे अच्छा सफेद बाल वाली विक पहन के जाना इरो लगेगा सर से जादा बाल तो हाथ पे इधर सब्सक्राइब करें टकले पी चिपका ये चल चलना पर आणटी में मंदिर जा रही हूं क्या मताने माला था अरे आज सुबह शिवा का फोन आयथा उसने बोला तेरा बापु बिमार है। क्या बात कर रहा है। बला चंगा थो था। यही तो पता लगाना है। वो जूट क्यों बोला। उदर देख। ए शिवा उसका बिचाकर। आज उसको रंगे हाथ पकड़ेंगे। हाँ पामा हाँ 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 पामा हाँ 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 क्या अदमी है ऐसे क्यूंकि पहले तो बोल दोस्ती का मतलब मालूम है दोस्ताना नाम की दो फिल्में बन चुकी है समझा तू शोले में जय और विरु ने अपनी जान तक दाव पे लगा दी थी वही तो है असली फ्रेंशिप ए शोले के जय विरु तेरे लंगोटे यार है क्या इसने जुड बोला कि तेरा बापू बिमार है वो पुछना क्यों बोला क्यों बोला मेरा बापू बिमार है जवाब दे तुम लोगों का मेरे घराना ना मेरे पापा को बिल्कुल पसंद नहीं है अच्छा हम सालों से तेरे बापू को पसंद नहीं है फिर आज ही अचानक उनको काटे क्यों चुबने लगे तू कब से अच्छा बच्चा बन गया साफ साफ बता रहा हूं सामने वाले घर में लड़की आई है तुम लोग गली में आके होल्टी सीदी हरकते करोगे ना तो ठीक नहीं होगा रे भाई लड़की लंबी हो या नाटी हो हर कीसी एक लड़की पे हम लोग ने साथ में लाइन मारी है कि नहीं मारी है अचानक से शराफत का पौधा कहां से हो गाया तुम लोग को समझ नहीं आ रहा क्या इसमें गलत क्या है वो लड़की तेरी रिष्टे ना लगते है क्या उससे भी बढ़कर है मेरा प्यार है मैं उसका लवर हूं पैसा वसुर यह बात पहले बतानी चाहिए ना असा सुना देख यार म प्यार करना है ना तो बातों से कुछ नहीं होने वाला उसके लिए चाहिए सूरच शकल अकल बाड़ी तेरे पास तो कुछ भी नहीं है खामोश तुमने जो यहां कॉलिटी सुनाई है उसके हिसाब से मैं सर्वागून संपन्न हूं वो पावर की बनेगी चैलेंज है मेरा कर गया क्या प्रेंज है एक्सपिरियंस है प्यूटी है और फिर सॉलेड बड़ी भी है बॉस कुलहाडी देश को काटता हूं लड़की पटाना कोई लंगडी खेलने वाला गेम थोड़ी है अरे तेरे मेरे बाप की उमर से सिर्फ सौ ग्राम कम है और लड़की पटाने चल तीनों ट्राइए करेंगे जिससे वो लड़की पट गई ना बाकी दोनों साइड हो जाएंगे फावर ठीक है इस एवर रेड़ी सौम्या मद्रास में लड़के वालों ने तुमारे कुंडली मंगवाई ये भेज़ दूँ अंटी सुन ले अगर तेरी मान जिंदा होती तो कब से तेरी शादी हो चुकी होती मैं फूल हूँ जो तुससे पूछ रही हूँ अफू लड़का लड़की को देखेगा लड़क किसे घर यही बोरिंग लाइफ है इसकी अंटी सक्सेस्फुल मैरिज के लिए दो रिष्टों का निबना बहुत ही स्यादा जरूरी है एक इनलॉस के साथ और एक हस्बन के साथ अब इनलॉस को चूज करने की फेसिलेटी तो गॉर्ड ने हमें दी नहीं है पर जहां तक हस् कर सकते हैं जिस आदमी से मैं शादी करूंगी ना उसका क्यारेक्टर अच्छा होगा और एंबिश्यस होगा अरे भाई चल्दी चलाओ लेट हो रहा है हमें घर पर उतार देना और मेरे पती तालाब की पास खड़ा है उससे भी जाकर लेकर आगा आपको छोई लेक्या है आंटी लेक्सी मिल नहीं रहा है वहीं होगा जहां तुमने बिठाया था लेक्सी मैंने पूरा घर चानमारा कहीं भी नहीं है वो खो गया है क्या कह रही है इसने तो मेरा जीना आराम कर दिया है क्यों मेरी जान खा रही है लेक्सी कहा गई होगी तुबाहर जाके देख और सुनिए क्या हुआ टागी क्या हो गया बताइए ना टागी खो गया है सुनिए ना क्या हो गया है पहरे हो गया कहा ना लेक्सी खो गया है क्या कहा वो ब्राउन कलर का पॉमरेनियन वो आपका था क्या अरे अभी अभी दो लोग उसको उठा के ले गए आप खपराइए मत मैं यहां भी लेकर आता हूं इसको मेरी जान निकल गई चुपो जा सॉम्या हर जगा तो ढूंड़ा हमने लैक्सी को मिल जाएगी चुपो जाना आप यह कमान कमान वेरी गुड़्ट तू ही लगाएगा मेरी नईया पार लेक्सी सुनिये लेक्सी लेक्सी घबराये मत यह बिल्कुल ठीक है कितना मिस किया तुझे मैंने वो तो अच्छा हुआ रेलवे का फाटक बन गया वरना वो लोग तो कहा निकल जाते पता ही नहीं चलता और अच्छा हुआ मैंने बच्पन में कराटे सीख लिया उनको मार पीट के लेक्सी को बचा के उठा के पतानी कैसे पर हमारी लक्सी को बचा लिया मैंने थैंक यू सो मच औरे यह थैंक्स वगरा बोलके पराया मत कीजिये मुझे मुझे आप मेरा नाम शिवा है सामने वाले घर में रहता हूं इतने प्यार से पाला हुआ डॉगी खो जाए तो दिल पे क्या बीचती है वो एक आपको जो मदद चाहिए ना मुझे से कहिए गा मैं हमेशाय रेडी रहूंगा मेरा नाम शिवा है सामने वाले घर में रहता हूं सुनिये ना शिवा सामने वाले घर में अरे बेटा शिवा रिपीट क्यू कर रहा है बोलते-बोलते तेरी कैसे डटक गही क्या चो भी हो काम कर दुकान पे जाके एक पैकेट दूद एक पैकेट कॉफी पाउडर और शक्कर लेकर आजा तु चुपकर अरे शिवा है अपना पडोसी इससे कैसी फॉमलीटी हम सब एकी फैमिली मेंबर जैसे ये क्यो बुरा मानेगा बिल्कुल नहीं मानेगा है ना बेटा शिवा इदर आ बेटा आजा सर में क्या घास बाके आया है तू चल दी लेकर आप चल्ड़े हुए गुलाब जामुन कितनी बार बोलाए घर को ऐसे वैसे मत रखो एक बार तुझाई भंगार के भाव में बेश दूंगा ए पप्पु बातरूम में नहाने के लिए रख दे जितनी लगता है लगता है वह योग की मुद्रा है शीवा के सामने जो फैमिली आई है उसी फैमिली का पारसले याई है वो सौमिया नाम की लड़की है ना उसके ताउजी है लाइफ सेट होगी सोच रहाँ कि सौमिया से शादी करके अपनी लाइफ सेट कर डालू यार फिर यह घटिया धंदा छोड़के एवन धंदा करूंगा क्या बोलता है उसके साथ जोड़ी जमेगी ना क्यों नहीं डिटेल्स मेरे घंजे खोपड़ी में हैं क्या वो सुबह के टाइम पर कंप्यूटर क्लास या टाइपिंग क्लास में जाती है क्या घर से मंदिर दिये जला कर बैक्टू पवेलियन तो उसके मन का दिया कैसे जला है उसके ताउजी है ना महान संगीत समराट पंडित भीम स दोस्तों को दगा नहीं देता लिख के रख ले प्रांठ जाए पर वचन ना जाए तो हुई एक मेरा व्रोसा है मीटर डाउन है हुजा की थाली और फ्रूट्स मिला के 200 रुपे हुए पैसे किसने मांगे गुरुजी मुझे शास्त्रिय संगीत सीखना है अपना शिष्य बना लो जो भी मुझे बताया उसकी पहले फोटो कॉपी निकाली और उस दिले को भी दे दी अपनी नानी की कसम खाई प्राण साप के डायलोग मारे इस तो सोचो तो सिफ म्यूजीक सीखने की बात की और गुष्यल बंदर ने थाली फेग दी इधर आ मैं सिर्फ तुम्हें बता रहा हूँ प्रॉमिस तकले तेरी जेब नोटों से भरदूंगा बस किसी और का मद बताना यार मेरी इमांदारी पर शक्कर रहा है मैं अपने जिन्दा बाप की कसम का रहा हूँ सब इश्वर की लीला है तेरी लीला अप्रम पार है प्रभू इतना मधूर संगीत कहा है वो कौन है जिसे नृत्य का शौक है कहा है वो सबस ही नाच चाहे एक तब समल हसन की तरह डांच करता है अरे वा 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 अबर देखो को आ रहा है अला वा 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 सुपर आहा क्या बात है आजा इंदर आजा आज नाच के चूर हो गए हो तुम्हारे गुरू का नाम क्या है अश्रू क्यों बाहर रहे हो इस गरीब को कोई अपना शिष्य बनाना नहीं चाहता है पर भी इतना अच्छा निर्थ्य कर लेते हो आज तुम्हें अपना गुरू मिल गया किसकी बात कर रहे हैं ठीक से दे नत्राज धर्ती पर उतर कर आगे कल सुभा से ठीक है इतना कश्ट क्यों उठाते हो नत्राज यहां विराजमान है यह पावन जगह है कल से मैं तुम्हें प्रसक्षित करूंगा मैं प्राता काल नौ बजे तुम्हें यहीं मिलूंगा बिना गुरू के इतना कुछ सिखा अब तुम्हारा मासूम चेहरा देखकर मेरा मन बतल गया यह तो मेरा सभाग्या है रास्ता गलत हो वो चलेगा लेकिन इंसान का उदेश्य पवित्र होना चाहिए मुझे जीवन का लक्ष मिल गया गुरू जी मैं आपसे संगीत सीखना चाहता हूं और आपी की तरह महान ग प्रणाम आप सब का थेंक यू फ्रूट्स काले पड़ जाए उससे पहले थाली रख लो लीजी ना ठीक है प्रणाम अशिरबाद अड़ो खिल रहे है इंद ना यह गलत है निकल गई तुम थोड़ा यहीं पर वेट करो मैं भगवान का दीपक चला कर आता हूं यह सब अं अच्छा बेटा तेरी बेहन किदर है तपू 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 जरा इधर आ आ रहा हूं दीदी तू मजा तेरी दी को यहां बलाना दीदी बोल मत तेरी चर्वी का मुझा है कि बोल लाई मत अकुष्टिकर मेरे साथ की याड़ी शुपतर दीदी तुझे डव्यू डव्यू इधि यह सब क्या हो रहा है इधि यह मुझे नहीं छोड़ रहा था कौन हो तू और क्या कर रहे थे टपू के ऊपर बैठके यह वही लड़का है जो तुमारे चाचु से गाना सीखने वाला है देख बेटा टपू से दस फिट दूर रहना भुकंप है पूरा अरे नहीं छ अरे इसकी हिस्ट्री तु जानता नहीं है एक जमाने में तेरी गुरुजी के आवाज कैसी थी तुझे क्या बताओ बेटा आवाज सुनाने के बजाए बैग क्यों दिखा रही है बीना बैग दिखाए प्लैश्बैक में जाना मुश्किल है मखा गनपतिम् श्री मखा गनपतिम् रिजडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड अहा क्या कमाल की प्यारी आवास थी सड़क पर खोदने वाली मशीन जैसी कैसे बन गए उन्मीती यादों को क्यों कुरेद रहा है मैं बताती हूं तुझे एक दिन घंट और रियाज करने के बाद सोफे पे आके जोग गिरे मा क्या हूँ टपू क्यों चिलाया यह पपा बकरे की तरब मैं में क्यों कर रहे है वह इसलिए कि जल्दी पता हो बहुत ज़्यादा रियाज करके गले में कच्रा भर गया है इसलिए सोने के बाद ऐसी आवास आ रही है अब बस कर टपू और सवाल मत कर तु बाहर जाके खेल मिन जा हो तो यह बात है टॉवलिट गंदा होता है तो मा इस असिट से सौफ करती है हम पर देखते हैं कच्रा साफ कैसे होता है अरे रे रे, क्या कर रहा है तू, टॉलिक साफ कर निमले ऐसी को तित गले में डाल दिया, एजी, क्या हो गया आपको, उठिये ना, उठिये टपू, इन्हें तंग मत करो, चलो, यही हुआ था उस दिन, बच्चे माब आपका साहरा होते हैं, लेकिन ऐसी उलाद हो, तो लाइफ का सत्या नाश हो जाता है, उसकी आथ में किसने कड़ो रदिया, उसे फेक कर मारता है, भूल गई हो क्या, आपको मालू कि उसे जो मना करो आप तो चुप थे, वही है अच्छा सा लगाया है, ऐसे तुम्हें मैं बहुत कुछ सिखा दोंगा, आजा मेरे साथ, आजा, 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 तो मैं तुम्हें कह रहा है, आजा, शान, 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 गुरुजी के लिए राता दीजिए, खोती खोड़ो, आई, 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 स अच्छा आरंभ करते हैं, आजो, टाइम वेस्ट में तो रो, आओ, बिन गुरु ग्यान नहीं मिलता, सबसे पहले गुरु को नमन करना सिखाऊंगा, ठीक, ठीक है, ऐसे हिरन मनाओ, ऐसे, सूपर, सूपर, कमार कहे, इसे, अभी शुरू नहीं किया, हाथ को फैलाओ, कमार प्रवाल बिन चुका आयं, नीचे जाओ, अब तुम्हारी बारिक करो, ऐसे, वाफ़ जुआ, शिफप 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 शिफप, हाथ से हिरन की मुद्रा बनाओ, हाथ फैलाओ, प्लाओ, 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 उसकर नशुआ, सुपर हो तुम हे, ठीक, अठीक, अब जाओ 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 क्या करो फैन फॉलेंग ज्यादा है ऐसे फैन्स बाब रे बाब चलो गुरु नमन से ऐसे शुरू करो थाई एलो मास्टर चलो वाला डांस दिखाए ना अरे वाह आई जिससे कोई सूपर स्टाइन औ यहां बहुत सब्सक्राइब दाल पकाने से पहले भिगोते हैं वैसे आपने मुझे भिगो दी है यह शास्त्रे संगीत का पहला सबक है समझे कुछ गाने से पहले संगीत की ABC आनी चाहिए मा से शुरू करते हैं दाल जो है पिता समान है सारे गामा पाधा नीशा ये साथ सुर साथ बालकों की तरह है अगर सुर ताल आ गया ना तो इन तीनों को समझ जाओगे फिर सही सुर अपना आप लिख लेंगे साथ में संगीता बिजलाने की आएगी संगीत के साथ मजा करता है मार दूगा मैं तुझे एक ही बात बार बार नहीं दो रहूंगा वन टेक में याद रखना पड़ेगा मैं अंदर जाके आता हूं तब तक पानी में बैठके प्रैक्टिस करो यह रखो और जगा खाली करवा के सेटल कर दो सब कुछ तो मैं निकलू ना हाँ पतली गली पकल ठीके माई मेरा ग्रिय प्रविश हो रहा है कौन सा पैर आगे रखो दाया या बाया बाया दाया मेरी अर्धांगी नहीं दिखने ही रही है यह किटली जैसे मूँ वाला यहां क्यों आया चुब अश्लील हरकते करने वाला मर्द चाहे खौलते पानी में आ ले सॉलमया सिर्फ मेरी सुलब शौचाले के बाहर सिक्के कठा करने वाला लगता है यह कैसी आवाज है प्रणाम गुरुख क्योंगे आगे आओ नमस्कार मास्टर होई है आके थाली ले जाओ मुझे भूल नहीं पूरा कुलदस्ता चाहिए हलो एक्स्कीज मी एक स्मॉल रिक्वेस्ट है आपसे सभी लोग केला एपल पतानी क्या-क्या लेकर आ रहे हैं जैसे हमारी लड़की देखने आ रहे हो बही अगर शाम को चखने वकने का बंदबस्त हो जाए तो कितना अच्छा होगा ना परमपरा है इसले लेकर आया तो तुम तेयार हो आज फिर गुरु नमन का अभ्याज करें एक अला दिन का जिन दूसरा चार्ली चैपलिन वाट अ कॉमबो ऐसे हिलना नहीं है थाई भरदास्त नहीं हो रहे है थाई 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 दित थाई थाई इतना घटया डांस देखके यह पानी गरम क्यों हो रहा है गीजर गरम हो गया चलो सुसु कर लेता हूं बेटा तुम मुझाहते हो में जिन्दा रहूं तो मैं भी थक गया हूं अंदर जाकर कॉफी पीना है अराम से बेटा अरे टाइल्स पुरानी है सच्ती भी अराम से इतना शांत क्यों है प्रैक्टिस करना अब डले गगने पता नहीं यह किसने लिखा होगा पानी नमगीन सा क्यों है नहीं मुझे नहीं पता मिनरल वोटर होगा यह जुकर कौन है तुम हो यहां कैसे पोँचे डांस सिखने आया हो मेरे बाई की टीम में चले गए एक काम करो यहां पर प्रैक्टिस करो जाओ जाओ गुरुजी मेघा राग क्या होता है यह बहुत कटन राग है लेकिन तुम्हारे गले में कशिश नहीं है शास्त्रिय संगित सीखने में उम्र निकल जाती है एक काम करो तुम लोग गित गाना सीखो गुरुजी मेरी आउकात के हिसाब से ठीक ठाक सीखा दो पहली बार तु जो बोजा यह तुरांत असर करेगा लोग गीत के लिए एक और चीज है मैं आभी लेकर आता हूँ अब तक हाखने की प्रैक्टिस करो अरे रुकिये फ्री में मजेल ले रहा है लगता एलपीजी सिलेंडर फटने वाला है बिट्टा क्या है क्या कर रहे बिटा पेंसल शाप कर रहा हूँ थोड़ा संभल के अंकल नाच रहे ना उसको लाल लाल बड़ा वाला पोड़ा हुआ कहीं फूट न जाए हवा निकल गई यहां तो आटो का कोई आता पता ही नहीं है अंठी आप इस तरह बाहर क्यों खड़ी है अब क्या बताओं तुझे यह टपो है ना सुबह से बिर्यानी खाने की जिद कर रहा है और देखो ना गैस खतम हो गई कब से आटो देख रही हूँ वो भी नहीं मिल रहा है तुम्ह तुझे तो सब कुछ पता है जाना जरा जल्दी से जाके बिर्यानी ले आना अच्छी बनाना उसको बुलना थोड़ी तीखी बनाए चप्पो को सिर्फ लेगपिस पसंदे याद रखना चल अब जल्दी से अपने लेग बढ़ा और लेगपिस लेकर आज जल्दी आना रह है इधर क्या कर रहा है हाँ बोलना भाई इस मोबाईल में तो आउटगोइंग था ही नहीं है बात किसी कर रहा है अच्छा अच्छा थीक है अच्छा सुनना कुछ डिस्टरबंस आ रही है मैं तुझे बाद में फोन करता हूँ अच्छा सुनना में मिला तो ते्रणी यहां जाआ करिद में के पैस अलीट विए प्यार का सवाल है अभे तो ल widget अलमिट और चालेक्शन 59 stop समझो ना मेरी बात भाई यह लो भाई जा जा के आईश्कर लोग के नाम पे तुन्हें इमोशनल कर दिया अरे चल्दी आना किती देर लगा दी तुन्हें भुक के बारे जाट निकल रहे हम लोगों आपको फैलाओ जंग लगा है अब नीचे अरे तु रूचा तेरे लिए सर्प्राइज है ग्लास दोके उल्टा रख देते हैं वैसी उल्टा कर दिया सीधा हो जाओं क्या है पूरे शरीर का खून सीधे तुम्हारे बेजे तक पहुंच जाएगा थोड़ी बहुत गाने की अकला जाएगी है बात बढ़िया सुर्पकड़ रहा है क्या कर रहा है ठीक से खड़ाओ ठीक है मैं तेरी वज़े से निर्थ भूल जाँगा अगा है इस बहुत अलग लग लग रह अब देख से थाँगा है थाँगा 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 है मैं थोड़े से राइस और करी लेकर आई थी यह क्या तुमने कहना भी शुरू कर दिया तुम लेट हो गई चिकन बिर्यानी एक नंबर एक थोड़ी टेस करो ना नहीं नहीं हम वेजिटेडियन है हम नहीं खातें आई तेरी बती ची मेरे हाथ नहीं लगी न तो तेरे हाथ काट दूगा कोई और होता ना मूँ पे जापड़ मारता उसके मैं मगर तुने ही तो अपनी बहन का कन्यादान करना है मेरी शादी में ऐयो क्या चाहिए चाहे देना चाहे मिलेगा परपैले का उदार चुका राम से बैट के पेपर पड़े वे कितने दिन हो गए यार प्यार के खातिर किड्नी कुर्बान करने वाला दूला अरे तुने सब्चिले ने भीचा था तो यहां पेच्चे अकबार पड़ाए आयो क्या क्या में में क्रे बहुत अच्छा करता तेरी भी कर सकता हूँ चल जल्दी चाहे दे लाइट तु यह स्ट्रॉंग लाइट चाहे स्ट्रॉंग अध्रक डालके देना अ वरना यह गदे की आवाज गदे जैसी लगेगी मैं नहीं कह रहा ऐसा पेपर में लिखा है पेपर में उसके बगैर सूर कैसे निकलेंगे पावर आगया पावर आगया तो रेडियो आउन करना गाने सब्सक्राइब मैं तुम्हारे फ्रेंड की बात करता है किदर सुजा डाला अरे रे सुबह जाने के बाद धोना भूल किया और यह पावर स्वामी तुमको क्या हो गया जिए संयास लेने की उमरे डांस करेगा तो पैर का शेप धनूश जैसा हो जाएगा चाय कैंसल कर दे मेरी इंडों ने तो चाय का औडर कैंसल कर दिया मैं अकिला क्या पिऊंगा मेरा भी कैंसल कर दे क्या तुम्हारा भी आउडर कैंसल आयो सामी आज मैं किस के मूँ देखा जे वह नहीं खराब हो गया जे ममा आटो आ गया रुको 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 कहा भाग रहे हो तुम्हारे पापा मंदिर में है जल्दी से आटो में जाकर बैच जाओ अरे जल्दी भागो फोगो और अंदर से दर्वाजा ठीक से बन कर लेना प्रीज में खाना रखाया गर्म करके खा लेना और दर्वाजा खोलने से पहले खिड़के से जाग के देख लिना एलो पक्रों सौमिया नहीं आरही है ठीक नहीं है ना किसी को घर में रहना पड़ेगा ना अब तूसकी चिंता छोड़ हमें लेकर चल लेठ हो रहा है ओ यानि ये घर पे अखेली है अब दिन में तारे की दाये के चल जल्दी रेठ हो रहा ह अब तेंशन मतलो लेक्सी तुम देखना शाम तक ठीक हो जाओगी अच्छा अब अच्छा पर जबर्दस्त नीव सारे घर वाले मंदिर गया है तो क्या करें तो क्या करें लेकिन सौमिया नहीं कई है वो क्यों अरे उसकी डॉगी को बुखार हो गया है इसलिए तुम्हार सौमिया अपने प्यारे डॉगी की देख बाल के लिए घर पर है देख सॉलिड मॉका है जाके लव का चौका मार दे यह जली चांद मस्ता आइडिया है यह बात किसी और को बताई तो नहीं न तुन्हें यह सोच भी कैसे लिया अपने पडोसी की कसम एक असली मर्द की जु तोड़ा सा तो खालो सौमिया कौन है सौमिया शिवा यह मेरे दोस्त है वेटनेरी डॉक्टर महादेवन मैं सोना ता लेक्षी की तवयत खराब है कहां है लेक्षी क्या हुआ ऐसे नथिंग टो बरी नॉर्मल फूट पोईजिविंग है इंजेक्शन दे दिया है शिवा इ काफी टेंस्ट थी अब रिलाक्स फील कर रही हूं अरे दिमाग से ही निकल गया कॉफी पियोगे तुम अरे बिल्कुल नहीं क्यों पहले पुछो के कॉफी पियोगे उसके बाद बोलोगे दुकान से आदा किलो चीनी लेकर आओ दूद लाओ कॉफी पाउडर लेकर आओ थो मेरी आँटी की आदत है कॉफी बहुत अच्छी है रिली आँटी ने कल बनाई थी मैंने तु सिर्फ गरम करके दी है बात करनी कैसे शुरू करों क्या हुआ कुछ नहीं, कोई जोग चाद आ गया, क्या कल क्या सपना देखा मैंने ओक्या सपना था, तुम्हारे साथ कुछ उल्डा सीथ हुआ आपके पापु और मेरे पापी में जबड़ जगड़ा हो रहा था फिर आपकी आउंटी ने मेरी मम्मी को जोर से डांड दिया ये क्या सबना हुआ? वो उरा महला देख रहा था और आपको वो भाई है न टपू वो इतना खाना खा के उठा और इतना बड़ा पत्थर लेकर मेरे घर पे पहंग दिया और वो आपकी आउंटी वो तो मेरे पर खर्चा पानी लेकर चड़ गई लडाई की कोई बज़े तो होगी ना बज़े थी ना हम दोनों भाग कर शादी करेंगे तो सब लोग ज़ड़ा तो करेंगे ही ना शिवा हाँ सौमिया मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ बाकियों की तरह मैं सो नहीं पा रहा हूँ खान नहीं पा रहा हूँ सिर्फ तुमारे बारे में सोचता हूँ यह सब जूट नहीं बोलना चाहता मैं तुमसे मगर मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ पर मैं इतने दिन से तुमसे कैसे काऊंगा ये सोचकर हुमारी हेल्प कर रहा था देखो सौमिया तुम घर पर अकेली हो मैं ज्यादा देर रुकूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा तो फिर मैं चलता हूँ मैं वो शिभा कॉफी के लिए थैंक्स खितार थी नहीं नहीं कॉफी काच्चा लगेगा कैश 46 कैश झाई कैश आध लेला, मजनू, रोम्यो, जूलिएट, कव्वा, कोयल, मेरा नाम तेरे साथ, तेरा नाम मेरे साथ लिया जाएगा, समझ गई ना तू, I love you Somya नहीं पावा, थोड़ा, तुम्हे भी मेरे से प्यार होने लगेगा, वो भी बहुत ही जाएगा, बावाएगे, केके, तुम्हे यह लेटर दिया पर यह तो खाली है, प्यार को लफजों में नहीं, दिल से महसूस किया जाता है ना, तो दिल से आवाज आए कि मुझे तु बह लव यू? लव यू साम्या अपने पांच बज़े बुलाया था ना, मैं तो पक्र सब की ही आगया था, प्यू साथ खंटे पहले ही हाया अगया सुभखे से भले एक घंटे पहले आया, लेखिन दो नंबर करके आ या ले तुने पांच बज़े आने को बोला ना, तो तेरी बات कैसे टाल सकता हूँ कुछ तो बोलो, सिंगिंग कॉम्पेटिशन में एलिमिनिशन राउंड से पहले साइलेंस होती है, वैसे ही साइलेंस मत रखो यार, जो बोल ना है, बोल डालो, तुम ही बताओ मुझे क्या कहना चाहिए, मुझे प्रपोस किया कुछ जानते भी हो मेरे बारे में, ऐसे क्यों आपको जो पसंद है वो मैं जानता हूँ, आपका फेवरेट फूड है, सांबर में चावल डाल के तुम्हारा फेवरेट कलर, पिंक, आपके फेवरेट भगवान है, साइबाबा, तुम्हारी फेवरेट पिचर हम आपके हैं कौन, हिन दोनों है, तुम्हारी पसंद बताई अब तुम्हें क्या नापसंद है मैं बताउठ गा सबसे पहले ये चेकशट वाला उन्य मायनस को प्लस प्लस बनाने वाला पावर हमेशा आटनटिव रहने वाला सिवा तुम तीन ही मुझे पासंद हो पर तीन जनों से प्यार नहीं किया जा सकता प्यार उससे होता है जो तुम्हें समझे इसका मतलब तुम्हें मुझसे बिल्कुल प्यार नहीं है सौम्या मैंने ऐसा तो नहीं कहा प्यार कब किस से हो जाएगा कोई नहीं जानता हमारे बस में नहीं है हाँ अगर कोई इंसान मुझे इंप्रेस कर दे तो अपने आप प्यार हो जाएगा अगर मैं आपको इंप्रेस कर दू तो अप मुझे अपना लेंगे ना जो कॉलिटी तुम्हें चाहिए अगर वो मुझमें मिल जाए तो मुझे प्यार करोगी, क्या मान लो वो साब मुझमें हो तो मुझसे शादी करोगी तुम कि देखेंगे, मेरी लाक्सी, मैं तो बहुत पहले ही समझ गई थी कि वो तीनों लोफर तेरे लिए इस घर के चक्कर लगा रहे हैं आप सही कह रही है आँटी, पर अब क्या करें? क्यों ना तुम उन तीनों को हा कर दो? आँटी? मजाग भी नहीं समझती, मैं तो कहती हूँ कि तुम अपने घरवालों को बता दो नहीं, बिचारे बहुत मासूम हैं वो और मासूम, आज तीन में तीन सांप पाल रखे हैं, उन्हें घर और जिंदगी से निकाल फेक नहीं आँटी, उनकी फीलिंग्स जेन्यूइन हैं वो निकब में जेन्यूइन लगे, बड़ी हो गई पर दिल से बच्ची है आँटी, यह तो भजी है, तेरे अंकल को दे दूगी, जब भी वो टीवी देखते हैं, उन्हें कुछ ना कुछ खाने की आदरत है यह लैक्सी के लिए बनाया है, नॉन्वेज है आचा ठीक है, तुम्ही रख लो और अपने डॉगी को खिला दो हाँ, मैं चलती हूँ बहुत ही भोली है यह, मेरी बात नहीं माने की तो पच्चता आएगी यह, बहुत ज़रूरी बात करनी है बोलके बुला लिए और सुबह आड़ बजे दारू डालके बैठ गया है तु यह कोई जैसी तैसी शराब नहीं है, यह टॉनिक अ टॉनिक, जैसे ही यह अंदर जाती है न, सच बाहर आ जाता है अपनी लाइफ के कुछ कड़वी हकिकत बतानी है, पीलो ले बाई भूलना यार क्या बात क्या है यह ले पी अलो मैं प्रिया बोलो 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 तो तुम समझते क्यों नहीं हूं प्रिया पास में जो जवाब दिया उसे फ्यूचर में भी कॉपी पेस्ट कर देना मेरा चक्कर किसी और के साथ चल रहा है और उस लड़की का नाम है सौम्या मैं उसी के साथ सटल होना चाहूंगा तुम कुछ बताने वाले थे बोलो अपना मुका शटल खोलो जल्दी से ब लगिन लड़की के लिए हम दोस्तों को सूली नहीं चड़ा सकते हैं यह दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे शोले वाला गाना 300 बार गाया मैंने लेकिन जब से यह लड़की आई है दोस्ती को दफन कर दिया था इसलिए अब इस कॉम्पेटिशन से मैं वी आरेस ले रहा हूं कि मुझे यकिन नहीं हो रहा है कितनी बार बोला रहे तेरी समाइल तेरा लखी चाम है तेरे सामने में टिक नहीं सकता अब तो तुझे मुझे पर भरोसा भी नहीं है अचानक से बुला लिया हमारे लिए ड्रिक बना रहा है कॉम्पुटेशन से बाहर होना चाहता है यह तो उसे इंप्रेस करने के लिए एक दूसरे की भूर्जी बनाने लगे यार वैसे भी सौम्या को मैं अच्छा तो नहीं लगा तो मैंने सोचा कि अपने दोस्तों के साथ रहूंगा और बाके की जिन्दगी हस्ते हस्ते काट लूँगा अरे यार सच बात बताऊं किया तुझे इतना बड़ापन मुझ में नहीं किया रहे वहाँ दोस्त मेरा दिल खोश हो गया है आज की पार्टी मेरी तरफ से हाँ अरे नहीं लड़की पे खर्च करने के बजाए मैं चाहता हूं कि मैं अपने दोस्तों पर खर्चा करूँ और ब कि यही ना बात चलो चलते अंत्र है है क्या फॉर्फ मंदे नहीं है आतो फॉर्फाइडे जान्मम भी यह दो भी चलेगा पूल अरे आं समया को कुछ नहीं हूआ उसका जो ढीला भाई है ना वो सीटी निकल गया अच्छा हातो आथो गया जब भी ओ कुछ बोलता है ना तो शब नहीं निकलते हैं करके आवाज निकलती हैं क्या करें हम लोग अरे उस बेचारे पे अपना प्यार लुटाओ सौम्या को इंप्रेस करो और गया तंबू जैसा पपू कैसे हो तुम हां बेटा इतना मखन क्यों मार रहे हैं लोग यह बच्छा अब दिदी कैसे हैं यह नहीं बताएगा तो हमें पताने ही चलेगा क्या दिदी कैसी बता दे वारे सप्राइस हॉस्पिटल कैसे आना हुआ हुआ है नहीं बताओगी तो हम तुमरे ने यह ब्लड डोनेट करने आए हैं यह लोग इनका ब्लड नहीं ले सकती अब तुम समया ऐसे लोगों से दोस्ति करने लगी हो आजकल क्या इनको बोलो यहां से जाने के लिए डॉक्टर सॉमया डोनों को शरीव समझती थी पर एक ही पल में मुझे नीचा दिखा दिया अब म नजरे कैसे मिलाऊंगी केके तो तुम्हारा फ्रेंड है ना उससे ही कुछ सीख लेते हैं शीम ओन यू गाइस सॉमया ब्लड तो डोनेट कर दिया है पड़ा चाहिए तो वह भी देता हूं सब कुछ तुमारे लिए तो है समाध सेवा करना तो मेरे लिए दाड़ी करने जै जाओ दो लिटर खून बहा क्या हो नहीं केके ये दुनों शराप पीके आए ये तो महापाप है वो तो सुबह साड़े आट बजे पीके आए ये अरे संड़े पीते थे अब तो मंडे को शूरू कर दिया चे आज तो मंडे नहीं है फ्राइडे है सॉम्या वाइन शॉप एतनी जल्दी खूलती नहीं है इन लोग ने घर पे स्टॉक रखा होगा गंदी बात अरे ये हॉस्पिटल है यहां चिलाओ मत कम से कम यहां तो डीसेंसी रखो प्लीज सॉम्या प्लीज मेरी बातों सुना मुझे जाओ यहां से जाओ ना जाओ कैसे पॉसिबल है एक बात याद रखना सिर्फ बादाम खाने से कुछ नहीं होता देमाग भी होना चाहिए अभी सॉम्या ने तुमारे बारे में किसी से बात की क्या का पता है बोली कि तुमसे नफरत करती है तुमारा पता कट गया यहां से सीधे बस्डेप हो जाओ वहां तॉंट मार रहा है हमें हमारी दूर्ती का फाइदा उठा है तुम दोनों का फालूदा बना सकता हूँ हिम्मत है तो पीछे आओ पीछे आओ पीछे आओ छोड़ू देली केके आज की तारीक अपनी डारी में लिख ले तू जिस तरह से तुन्हें हमें धोका दिया है मैं तुझे उसकी नजरों में गिरा कर ही रहूंगा एलो मैं तो घर पॉंच गया किसके साथ बात कर रहा है कि खामोश हो जा फोन में खुशके बारूंगा तुझे पानी से इतना क्यों डरता है तू टपू देख बाकी लोग भी स्विमिंग कर रहे न वाँ पर डराओ मत अंक जोब या मुझे इंट्रेस्व नहीं है क्या वाइक कोई टेंशन आ गई है क्या समझ नहीं आ रहा है सौम्य मुझसे नाराज है उसे मतलब मतलब उसके दिल के बाइक मुझे सवाइब मैंने तीन शादिया की आपको कोई प्रॉलम है तुमुझे बोलो यार नान्वीर गरीबों में कपड़े लत्ते बाटो फिर वो आपकी फैन हो जाएगी और हो सके तो दो चार लड़कियों की शादिया भी करवा देना फिर देखना सारी लड़कियां आपकी फैन हो जाएगी बात तो सही है लेकिन उस केके और शिवा का क्या करूं उनके जिंदा मत करो वो त केत की मोली है आप तो बस अपने काम पर अडे रो कि अ है इस ट्रॉगलर आशीक है अलो कि रहे ही तू हिंद माहसागर पर अजय तुझे भी थोता हूं आ गुसा आगया चला आके एक करना वा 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 मैं महबत की बात कर रहा हूं तुममारा-मारी की बात कर रहा है बस प्यार से जो दिल जीट सकता है वो है केके कोट केस कर या कतल कर डाल सौम्या तेरी नहीं होने वाली केस खताम ए केके ऐसे क्यों बोल रहा है यार मैं तेरे रास्ते में क्यों आने लगा तो अपनी बेज़ती करा ली ना सुनो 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 के समराज शिरी पावर कुमार अपने जन्म दिन पे एक सो आठ कन्याओं का विवा करवाएंगे एक हजार घरीब औरतों को स्ताड़ी और आद्मियों को शक्रिया कितनी भी शादी करवाले तेरी शादी नहीं होने वाली सब्सक्रावर अए भाई देखो समय अगे हाई समय हाई पावर मयरे बडे पे आने के लिए बहुत खुक्रिया अाभी बड़िग हुण्यू ज्रेस का डिजाइन बहुत अच्छा है इसका डिजाइनर मैं होद हूं इस ड्रेस का पूरी दुनिया में एक ही पीस है, एक्स्क्लूसिव है रेली दिदी, वहाँ देखो, सेम ड्रेस भाई, बिल्कुल सेम टू सेम जरूर उन लोगों की कारस्तानी होगी यह तो सिरोक्स कॉपी है अंकल, क्यों आपने बिखारियो ड्रेस क्यू पैंनी है यहाँ व्यूल्टी लिल्ट श्टार्स वढ़ेड़ें भाँस्टार्स भाँ स्टपट स्टपट इस नू नॉट्ट देखे देखे इस वाँश्टदेखे टेऊसी के क्वेश्जादेban रफी प्रहीं सब्सेशल आया है यह प्रहीं जुम्सेशलालोंगे चेशला तत वारिदे आया है व्र्भावडे अटfish पोड़ümüzड़ आया है पुरा मान गहे अरे मैं तुम्हें नया केक ला दूपा बेटा चिंता क्यों करते हैं पावर जो मात्मी तो केक ने भी इसके मूँ पर उल्टी कर दी ने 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 वरते समय ऐसे हिलो उमर वारना केक जमीं पेगर जाएगा और चाटने में शरम आएगा मैं चमच लेकर आता हू निकाल कर खाले इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है यह सांप की तरह जबान निकालेगा और खुदी चाट लेगा और दुश्मन हो एक दिन तुम्हारे चैनल पर क्यों कसा हो रहे हूं तुम्हारा बट्ड है कोल डाउन ऐसा क्या हो गया हाँ थोड़े सी केक ही तो जिकी तरह लग रहे हो तो रिली इंप्रेस्मी पावर रिली यह क्या हो रहा यह अप्छल दूना बंद कर दो कहाने और ही जारे है स्माइल स्माइल हाँ गुड़ शाबश गुड़ बॉइश चलती हूं बाई यह रखो केक में बॉम रखा उसका रिटन गिफ दे रहा हूं यह लव की फिल्म है तेरी हिरोगिरिया तेरी पकवास कॉमेड़ी यह काम नहीं करती है फीलिंग्स जगानी पढ़ती है लडकी में तुम जैसे लोग दो टके के करेक्टर आर्टिस बनकर रह जाते हैं और बच गया तुम भाइद हो एंग्स करति हैं जब उसका मुईब करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा मुझे डर है कई वो अपना पैसा देखा के सॉम्या को रहे पटा ले एंग्स और कोया आम लड़के नहीं लाखों में से एक है आसानी से पड़े नहीं पावर के पास धीले का तो एक भाई भी है ना, जिसकी शकल हेलमेट जैसी है, उसके लिए एक लड़की ढून रहे है, जवान तो क्या किसी बुढ्या ने भी उसे सिलेक नहीं किया, अरे, मगर उसका और इसका क्या संबंध है, बहुत जोर से संबंध है, उसके पड़ोस में डबल डेकर ना परस रहा है, ऐसी हालत में लड़की तो दूर, लड़की का पुतला भी पसन आया ना, तो उसके साथ भाग जाएगा, और भाग के मंगल सुत्रे पहनाएगा, बहुत बड़ी आइडिया यार, बस धीरे धीरे तीचे, धीला रास्ते से हट जाए, फिर मुझे तालाब में डुबा के, अपनी सेटिंग तो नहीं करेगा ना, क्या बात कर रहा है, जोकिंग रहे, चल काम पे लगते, पेपर बढ़ रहा था, बेल बजा की नहीं सकते थे, साइकल थोड़ी चला रहा था, जो बेल बजा के आओ, तो तुम्हें बदा चल गया, क्या देख रहा था, मेरी शरार्थी, हाँ, शरार्थी, हाँ, बताओ, क्या ख़बर है, अच्छा तो काका, हेलमेट की शादी कब क चादी की इतनी जल्दी क्यों है तुम्हें बेटा, बुट्धे की जवानी नहीं है, उसको लगता उसका बेटा चूटा है, अंकल, शादी का खाना कब खिला रहे हो हमको, अरे बेटा, अभी तो इसके खेलने कुदने की उम्र है, काका, इस उमर में लोगों के बाल इसका बूद है कि मैं क्या करूँगा, ये सरकस का भालु है क्या, मज़ा रहे है, मज़ा रहे है, मज़ा रहे है, पुछ वाले गवं में डबल लेकर नारायन करके अदमी, उसकी दो बेहने, वो कहता है अपनी बेहनों की शादी, दो भाईयों के साथ ही करूँगा, काका, बड़ी बेटी की शादी हेलमेट से, छोटी बेटी की शादी धीले से करवा देंगे, उनकी प्रॉब्लम आपकी प्रॉब्लम हो जाएगी और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, वकई ऐसा हो सकता है, क्यो नहीं काका, अब मेरी बात को घोपडी में घुसा देना, पहते नल के नीचे बाल्टी घुसेड देना समझदारी वाली बात है, यहां तो दो दो बाल्टी हैं, घुसेड दो, क्या बोलता है, शादी के बाद फिक्स कर लेंगे न, इतना सोच के राये बेटा, किसी और से प्यार करता है, क्या, अपनी बता, मुझे तो पसंद है, आ इक दम करा, आजा मेरे बंबर से, चला, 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 आवलस, फैंटास्टी, चला, चला, पता है, डिक्स नेरी रटके आया, पका मत जल्दी आई, इदर, ए, केके, चला मेरे साथ, अट, आट, इसे, टर है, कहीं न रेसमे न आजी चाहूं, सौमे से मैं प्यार करता हूं, सुआ, मुत्स पता है, रासकल, समझा, समझा, उर्य और, इसकी खुश्यों की काबर खोदने आ है, इसकी बए इजिने के कावने इने है, इज होड़ा हूं, सुआ, मैं यारू, सुआत, टरू, सुआ, कैसे हूं का इड़ी, आज इने हो जड़ी, इज तर हधलना, नेरी बं चोड़ो लड़ क्यों रहे हो दोस्ते अरे बाप रे तुम्हारे लिए तीनों कबड़ी केल रहे थे चलो सुनकर अच्छा लगा दिल तो कर रहा है तुम्हार लिए खीर बनाओ पर घर में ना दूद चावल शकर कुछ भी नहीं है आंटी मैं सीरिज बात करी हूं और आप उनसे पूछ क्या लिया कि पी के अपनी जिंदगी खराफ क्यों कर रहे हो मार मार के मेरे पती को हॉस्पिटल पहुचा दिया सच के रही हां मैं तो उने बहुत सीधा मानती थी वैसे तो तो तुम बहुत समझदार हो पर इस मामले में आकर तुम बेसमझ हो गई तुम इन तीनों को अच्छे से नहीं जानती तुम्हें पटाने के लिए तुम्हारे ताओ जी और पापा को बुद्दू बना कर उनसे डांस और म्यूजिक सीख रहे हैं मुझे पता है उनसे कह दो कि तुम किसी और से प्यार करती हो ए जो प्यार का भूत चड़ा हुआ है न उन पर एक ही जटके में यह उतर जाएगा देखना किस सोच में पढ़ गई दया आ रही है सोच लो उनका कैरेक्टर चेक करना है तो एक चोटा सा टेस्ट करके देख लो पता चल जाएगा करके देखती हूं मुझे मुझे किसी और से प्यार हो गया है यह क्या बोल रही ह technologist कियान ऐसका टा अगर Är इसलब पूछा तो फिर मैं जवाब क्या दोओंगी अगर किसिका नाम बताय तो यह तीनों उसके घर घुसकर उसे मारेंगे इन तीनों को सबक सिखाने के लिए क्य क्यों ना हम किसी हट्टे-कट्टे पहलवान को ढूंड ले कुछ भी आउंटी अब हम पहलवान को कहा से ढूंडेंगे किसका नाम ले बेस्ट चॉइस हैंसम नॉट मैरेड यंग सुपरस्टार यह वाला हीरो हां क्या कहा शिम्भू वा अगर जूट बोलने का कॉंपटिशन होता ना तो तुम्हें डबल गोल्ड मेडल मिलता है इतना बड़ा सुपरस्टार इसे कैसे पसंद आ गया है मैं उन्हें यकीन ही नहीं देला पाऊंगी अब यह मत कहना कि तुम्हें कुछ भी करना नहीं आता है मैं नहीं मानती तुम्हारी उमर में मैंने दस-दस के साथ चलाय था और तुम से ये तीन बेवकूफ नहीं सभाले जा रहे अरे आज कल के जमाने में सोशल मेडिया है ना कहना कि उस हीरो से ओनलाइन मिली तुम चैट करते-करते उससे दोस्ती गहरी हो गई है कह देना राज-कुमारी और मेंडग वाला रोमांस तो सिर्फ कहानियों हमें नहीं पसंद करती तो बोल दो ना यह शिंबू वेगरा का नाम लेकर हमें बेवकूफ मत बनाओ क्या तुम भी क्या तुमने कभी फिल्मी मैगजिन नहीं पड़ी तुमने देखा होगा कि अक्सर हीरो अपनी फैन से ही आखिर में शादी कर लेता है तुमने पढ़ा हो अरे यह सब करने के लिए कहना पड़ता है और वैसे भी एक हीरो से प्यार करके शादी करने में क्या हर्ज है सब की बत्ते गुल हो जाएगी सोम्या एक बार उसे फोन करो ना हम बात करना चाहते है वो मैं नहीं कर सकती हूँ हमारी भी छोटी से मिसंडर्स्टानिंग हुई है जो की ठीक हो जाएगी बट आइम कमिटट टो सिम्भू अब मुझे इंप्रेस करने की कोशिश करना मेरा पीछा करना यह सब छोड़ दो सौम्या मुझ मैं ऐसा क्या नहीं है जो सिम्भू में है इस धीले के घटिया कॉमेडी पे ध्यान मत देना जैंग दर शूच के देखो देखो मैं तुमसे बहुत प्यार कर देखो मेरी बात तर शुनों सुनों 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 कर दो कर दो कर दो स laughs स मैं संब बया क्यों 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 केके किसके लिए अर्थी तयार कर रहा है कौन मर गया डेट बोड़ी इस कमिंग तो बेवाफ़ा है एक दिन निठो एए मुझे शमशन गाट में क्यों लेकर आया है बाई सुबा से टून हालत में आपको याद कर रहे हैं एक चार दिन से तू क्लास में क्यों नहीं आया है शराफ पिके किसकी अर्थी बना रहा है यह मेरे प्रभू अपने सिश्यों को आशे बदो हर सिंगी कॉम्पेटिशन में विजाई भावा जा या विशुप अरे मेरे म नहीं से मारते हैं इसे मारे मारार कि सिखाया गलत है मुझे जैसे कपड़े दोते वैसे दोऊया भी था जमानी में कोई आवाज तुमने मंझे वापस लटा था तुम्हारे मूमें मिटि बनके वापस आवास पंजन दूंगा उन्यों मैं संगित समराथ कृष्ण मूरती मेरा मन्मच करना अर्ण कभी नी करना वरना छोड़ूंगा नी जी फिखुछु नी फिखुछु ए फिखुछु ए थोड़ दालों ए तो डूड़ दालूगा, सिन्ना ने छोड़ूगा ए डिले एसे आर्थी पेललेटागे यहीं कीदी आ करम करणी अंतार अंटी यूजिए... क्या हुआ? फुछ ला रही है? या? मिखी... रोगी, क्या होगे? परे लिए देजना नाले है, यार... पुछ से फूल वाला चड़ा लेया? मज़ी निकाला, तरह दुल के तलवाया की नहीं? निकाल, जाजी निकाल, तरह तरह दुछेश नहीं? किसने चाहते निकालने की कोशिच के तुमारी? मज़ी चला दोगो रही है? किसने इकते सारे ठप पे लगाये, तुमारे पर फोस्ट ओफिस गये थे, क्या? कहा गयते बोलो ना डाले तुम्हारे बद्भूदार बालों के लिए गजरा लेने गया था रास्ते में एक आदमी मिल गया बोला मास्टर मास्टर आपका स्टुडेंट केके शराफ पीकर शम्शान में आपको याद कर रहा है सोजा उसे मेरी मदद चाहिए होगी मुझे पू पहले गड़ा पानी से मेरे जाख में दो दो अरे मेरे लिए भी गरम कर देना पापा अरे तुम्हारे तरे केटी की नहालत होगे यह कि आपको क्या होता है इन्हें किसी जानवर ने नाश्ते में खा लिया होगा पापा इसने किया आप रहा था रास्ते में पावर मिला उसने कहा मुझे गुरू दक्षिना देनी है वो मुझे घर बुला रहा था और मैंने मना कर दिया लेकिन वो मेरे पैर पढ़ गया और जबर्दस्ति उठा कर ले गया उसके बाद उसने अब तेरी बेटी ने और फिर तेरे डांस ने मुझे बहुत परेशान कर दिया है अब तुझे समझाओंगा मैं और सिखाओंगा डांस क्या होता है और गुरू को मारना महापाप होता है हाँ गया तेल देने तेरा तो मैं तेल निकाल दूँ बेटा येले हंट है और इसके चितिने उड़ा दे ठीक है मेरे बेटा मैं दिल पर शरी दोनों से नाजुक हूँ हाहाहा बाल डाला आ misma सप्श्व मेया वाया है य। अिस्वास्पिटल ये घर नहीं था है यह उदर बैटे ये इदर लेटे है ये सब आपके साथ क्यू वहा पेर्य। प्लीन थीली थैर नहीं था हो बैरेक शितिक इसकली मोले में हमारे दुख को बाटने वाला कोई नहीं है एक सुमिया इधरा मेरी बात सुख पारो क्या बात है इन्हें चोट कैसे लगी इनके रोने की आवाज से बैं टीवी नहीं देख पारी थी किसने ये हाल किया इनका और कौन करेगा पावर और केके ने मिलके इन दुनों की ऐसी हालत की है मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है आंटी अभी तो सिर्फ पीटा है पता नहीं गुस्से में आकर किस हद तक जाएंगे ये लोग उन बुड़ों के बारे में बात में सोचो तुमारा भाई का है यहीं कहीं होगा कहां गया टपू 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 सोमया मतलब मेरा सपना सच था अगर इन बुड़ों का यह हाल कर दिया तो उस बच्चे का क्या हाल करेंगे वो शिवा है ना तुमारे भाईकों पहला पुजला के अपने साथ लेगे सच में नहीं दिया सोमया रुक में भी आती हूँ चली गई टपू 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 नहीं अंकल टपू बश्पास यहीं वेरि घुड रुड नहीं तरह आपस आजाओ शाबाश लाओ हा रहा थो भेरी गुड इसी को तो श्विमिंग कहते हैं एसी तरह पानी से तुम भी धी धी में तेहर ना सेखिया दिधी शिवा जलो शाबाश आज के बाद पानी से डरना मत समझे अब मुझे पानी से डरने लगता है तुम्हें कुछ नहीं आई रस नहीं हुआ दी रहा किसी को बता लाक्यों नहीं कितनी डर कही थी मैं पताई विल्कुल मत डर ये आज के बाद टप्पू बे कि उसने तो मेरी भिखारी जैसी हालत कर दे थी उसे ऐसे नहीं जाने देंगे एक काम करते हैं पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंड करते हैं कुछ पुड़ी टॉर्चर दिलवाएंगे तब मुझे संतोष मिलेगा पुलीस में कंप्लेंड करने से क्या होगा एक दिन उन्ह अपनी गल्ती का एसास होई जाएगा अप्षाब मुझे रूप देती है चलो ठीक है शिवा तुम गाउं जा रहे हो क्या अब मैं इन दोनों के साथ घर को कैसे समालूंगी बता ने आंटी मैं गाउं नहीं जा रहा आपने सामान मंगाया था ना वोई बैग में डाल के लि अंकल जल्दी ये लीजे आंक्यो अंकल हाइ करने हैं गर पर मुझे एक नौर करते हो पता है मुझे से कितनी तकलीफ होती है पता है कि नहीं मैं UH अगर एइसा ही हो ता ना तow 00 q करकते is एसपल को आ तुम कुछ पर कर दिखा दे बात करे चाथ हैं मैं यहीं दो न कुछhou कर दुछ हो कर ददें सिर्फ बाते नहीं करते नहीं तो, मैं तो वही सब कर रहा हूँ आंटी के लिए टप्पो के लिए रहने दो, मेरे लिए तो कुछ कर नहीं रहे हो तुम ओके, नेक्स्ट वीक में मेरा बर्डे है तुम्हें काम करना, मेरे बर्डी के लिए तुम मेरे लिए गिफ्ट ले आना जो लाइफ लॉग मुझे तुम्हारी याद दिला है आपको जो चाहिए बोली है मैं लाता हूँ वो मैं क्यों बता हूँ, इस यॉर चॉइस बट वन थेंग, तुम मेरे लिए जो भी गिफ्ट लाओगे ना मैं उसे लाइफ लॉग अपने पास संभाल कर रखूँगी देखते हैं, तुम्हारे क्रियेटिविटी कहां तक पहुँचती है ओके, बाई नेक्स्ट वीक में मेरा बर्डे है तुम मेरे बर्डे के लिए तुम गिफ्ट ले आना, जो लाइफ लॉग मुझे तुम्हारी याद देलाए केके, केके, किदर गया वो वो आजकल यहां नहीं रहता, बार में जाके ढूंड़िये, आजकल वो वहीं मिलता है हालो, फ्रेश चिकन चाहिए, देस किलो भेजना मेरे बच्चे, तु घर से नाराज हो के क्या आगया, मेरे बेटे की सिंदगी में अधेरा चागया हो गई ना, शाम को अधेरा ही हो जाता है, उसमें मैं बीच में कहां से आगया तुम इसका मतलब नहीं समझे, पहले ये तुमारे साथ कितना खुश रहता था, अब जरा इसकी शकल देखो एक लड़की के लिए दोस्त ही तोड़ेगा, मेरा दिल तूट है ना, उसे डेंटिस्त ही करेगा ये मेकेनिक, बताओ क्या काम है अपना हाथ दे, आज से तुम लोग पुराने चट्टी-बटी बन जाओ, ए चले चुमी दे से, पप्पी बप्पी देने की बात की ना तो पाप, आप चुप रही है, तुम फिर से दोस्त बन जाओ, उस बात को भूल जाओ, देखो कितना दुखी है, फिर से इसके साथ दोस्ती कर लो हाई ये वीनबाद, बहुत इजददार खांदान है हमारा, और हम दोस्ती ऐसी करते हैं कि जान देते थे पापा की बात सुनी न, अब हमेशा याद रखना, हमारा खांदान बहुत ही इजददार है, नीचे बर्फी मेरी एमरेट है, किदर कहा है, बर्फी टेस्ट ले रहा था, कितना इजददार खांदान है वो देख रहा था, मेरे वासूम बच्चे का खयाल रखना है, मैं चल यहां कौन-कौन है, जिनके दिल टूटे हुए, हाथ खड़े किजिए, मेरा भी टूटे है, देखा न, तुने, हमारे जैसे बहुत से, जिनके दिल रोज टूटते है, अच्छा, अब यह देख, ए, जिससे प्यार किया, उसे से शादी की, और उस लड़की ने तुमारी ज होता है क्या, भेजे में सौम्या ही घूमती है, भेजा मत खाना यार, देखा कोना है, हीरो बनता था न, बनता था हीरो बन गया, जिरो हो गया, बनता धार, उसकी यारी, ए, चुपरे न, क्या रहे, पड़ो से के यहार राशन पहुचा दिया, या, उनके घर से भंगार ले गुसा आता ही है, लेकिन उसका मतलब यह नहीं कि तुम उसके बाप को और उसके चाचा को पकड़ के मारो के कितने नीच हो तुम लोग, जरा सोच के देखो न, हमें छोड़कर इस शहर में सौम्या का और कौन है, अगर सौम्या चाहती ही तो तुम लोगों की पुलीस कंप कल से केले खाना शुरू कर दे, खुद को पैचानी लिया, सीरियस बात कर रहा हूं, तु क्या मजा कर रहा है यहां पर, मुझसे चाहता क्या है, सुनना, अगले अक्ते सौम्या का बर्थडे यार, उसे ऐसा गिफ्ट देना है जो उसे जिंदगी भर याद रहे, पचास-प बताया है, तोलों के बीच कुछ अन्मन है, वही तो प्रॉब्लम है, सिम्भू को किसी तरह मना के उसके बद्दे पर लेकर आए, बहुत अच्छा सप्राइज होगा, फिर तो दोनों बात करेंगे इना, लडाई खतम हो जाएगी, प्यार करते हैं यार, सुन, तंजाओर मे बताया है, वे लेकर खतम है यार, से ब्रॉण के आएगी, आम बहुत तरह आएगी, तो तो अच्छ कुछ, दो फिर खतम है, अन्मन है, बैदे होगी, बताया है, अच्छ, प्रवते हैं अच्छ, एच्छ, प्रणा़ टेक तो एगा नथे होगी, बिद्दे चार्णार में यह सिमूर अंकल अगुदम गफुरे तु करने में है। सुवे से आपके लिए ख़रे हैं। आपके पैन है जो करसे। ठीक लिए पुचहे क्या चाहिए है। पॉ मिधाने गोगो गोगो इस हम ओने थिसम को सब्सक्राइब तो यह तो यह तो ठीक नहीं सर देखो भाई आए दिन मीडिया किसी का भी नाम किसे से भी जोड देती है लेकिन मेरा अच्छा है कि मैं अभी तक इससे बचा हुआ हूँ इसलिए एक नया रूमर फैला कर प्लीज कोई स्कैंडल मत खड़ा करें सर सोशल मीडिया पर आपकी चैट हुए थी पहले बात हुए फिर जगड़ा हुआ देखिए सोशल मीडिया पर भाट सारे अकाउंट्स है शायद किसीने मेरे नाम का मिस यूज किया होगा सर जी वो जाने अन जाने आप पर जान चिड़कती है प्या आप यहां शूटिंग कर रहें बिजी है तो रजिस्टर वाले को यहीं बुला लेते हैं लोकेशन पर ही मामना सेट होगा आपको फ्री जाने करें प्रिया तब यह ठीक नहीं है मेरी ही प्लीज लीव बी अलोग क्या हुआ लोन देने वाले का फोन था तुझे पता है ना म लेकिन सवया ने भाल सफा मुझे रिजेक कर दिया है यहा आदमी अरे केके बेचारी सवया यार किसी तरह सिंबु से मलवाना पड़ेगा हमें उसे तेरा ।िर दिमाग ठ unanimा त् Three Day Program Modern और सौम्या भी किसी और से प्यार करती है, बस हम तीनों को कहानी सुना दी ताकि हम गुम्राह हो जाएं सुनना, सौम्या के बारे में उल्टा सीधा मत बोल, मैं उसे यहां से प्यार नहीं करता हूं, यार उसके लिए सिम्बू ही ठीक रहेगा, वो हीरो है, स्टार है, हम लोग क्या है, क्या हीरो, चुटकी बजाते ही हीरो बन सकता हूं, एक लड़की का हीरो बनने की ओकात है, क्या तेरी थोबडा देखाया अपना, हीरो बनने की बात कर रहा है, फिल्मों में जाओंगा मैं, स्ट सीधा कुछ बोल नहीं पायेगा, सुनो यार, इसका एक ही आइडिया है, सिम्बू को किड्नाप करते हैं, और सौमिया से मिलवा देते हैं, मैं तेरे साथ हूं भीडू, फिर से बोला, तेरे मूँ में कुछ गुसरता हूं, रुक, यह क्या, यह मंद बुद्धी, यह कोई पिचर चल रही है क्या, सिम्बू, कोई सकूल का बच्चा है क्या, सिम्बू का फैन है, या फिर उस से तेरी भटती है, बोल, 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 बहुत डर लगता है, जब तुझे करीब से देखता हूं, चिक अज़सा, कर बुद्धा भटो, मैं तेरे साथ हूं, के-के, मान जा एड़ी, एड़ी नुस्ते बाई, मैं बात कर रहा हूँ, एक चोड़ा सा मेंड रहता बहुत दर्थ हो रहा है, मुझे जाने दू कोई मरने वाला है, जरा उसे गुडबाई कर दू मरना नहीं चाहता मुझे जाने दू बहुत तेज है, काट दो रसी मुझे जाने तो मैं मरना नहीं चाहता आज़ा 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 स्वागतम स्वागतम तुम तो सुबह आने वाले थे दूद्वाला हूं जो सुबह आउंगा आदमी एकी स्टेज है, कान पे कार्पेट बिछाया है सुन भाई कोलावरी डेविड यहां का डॉन है और यह उसका एज़ेंट है कोलावरी डेविड का एज़ेंट तु कोलावरी डेविड को नहीं जानता क्या डॉन भी धीला होगा इसलिए इसको रखा है अरे भाईयों यह शहर मंदिरों के लिए फेमस हैं लोग यहां पूजा करने आते रहते हैं पर हमारी पूजा थोड़ा अलग है हमारे लिस्ट में बहुत से आइटम्स हैं डराना धंकाना किड्नैप करना हड्डियां तोड़ना या फिर डिरेक्ट मर्डर करके किसे खतम कर देना तुम्हें तो पता है पावर हाँ हाँ नहीं खतम करना है और नहीं तो क्या चल एक ब क्या करूँ गली के बाहर जाके फेकना वो बुढ़िया रहती उसके घर के आके मत फेकना ये तो सुबह सुबह गालियां देगी अरे ये तो बुढ़िया से डर रहे है में इंड़ को भी किड्नैप नहीं कर पाएंगे ये बात उसके सामने मत बोलना ठीके मेरे लिए एक ब बिलने आया है 437 आधा आदमी आधा भालू देख रहा है और खाने वाले नूडल सर पर क्यों चिप रहे हैं हाँ ठीक है ठीक है पोटो लाए हो पूरा सीडी ले आये हैं अकेले आ भाया क्या हुआ आत्मी किड्नैप होने के बाद ठीक ठाक से तो रखोगे ना प्रदर चि को तैयार रखो कल मुहूरत अच्छा है शादी करवा देते हैं अच्छा देखो सगाई की सारी तैयारी हो चुकी है बस तुम जल्डी आ जाओ आते समय दो फूलों की मलाई सरूर लेते आना चिंता मत करो क्या चिंता मत करो बाप की अर्थी उठ रही है क्या कल मेरे और मेर करनेट से ढूंड लिया गया चुप करना कोने लड़की यार डबल डेकर नारायन की बेटियां देर करते तो वह भी हाथ से निकल जाती लोग चोरी चिपे वरमाला करते तू तो हलाल कर रहा है मेरे भाई शुब शुब बोलो यार कल मेरी सगाई है उसे सुली चड़ा दिय बोलना थोड़ा अर्जेंट है देविड भाई यह प्यार का मामला है पहले किड्नाइप करना है उसके बाद लड़का और लड़की की शादी करवा देने वेरी सिंपल पार्टी कैसी है पैसा मिलेगा ना बास इधर दोनों की शादी हुई कि पैसे हाजिर है चला अरे तुम इतना खुश क्यों रहे हो गलत सीडी देदी शायद फोन करके पूछ ले अभी करता हूँ अरे भाई अलो आपने मुझे जो सीडी दी है उसमें तो सिंबू के गाने है उठाना किसे है सिंबू को उठाना है सिंबू को उठाना है भाई क्या रहे मजाग चल रहा है क्या सूपरस्टार सिंबू को अठाना है कंड़ा हिरो राजकुबार को नहीं उठाया अगवार पढ़ता है कि यह अधा कहीं का दिमाग चक्रा गया क्या रहे फाल तु लोगों को लेकर आता है मेरे पास टाइम पास चल रहा है क्या अरे भाई पावर बड़ी पार्टी है मेरी बात पानो लव का मैटर है जो भी डिवान करोगे मिलेगा अब मुझे माप कर दो कहां मिलेगी वो लड़की चलिए शुब काम शुरू कीजिया जोड़ी हमेशा बनी रहे अम अer हिरोइन नंबबब वन हीरो नंबब टू हीरो नंबबब वन हीजो नंबबब टू रे ये पीपूइ बंकर वा यार आर तो डबलडेकर नター्यारायन हर बातमें आप डबल एं से दुकान से धन्या मिर्च उठा लिया जो फ्री में भी कोई उठाता नहीं था है यह सब इश्वर की क्रिपा है सब इश्वर की क्रिपा है आपकी तो लोट्री लग गए यह दादा जी है क्या देखो देखो कैसे शर्मा रहा है अज़ा थोबड़ा क्यों लटका हुआ है यह वो अज सौमय और सिंबू मिलने वाले हैं ना भूल जाना जो स्टेशन निकल गया उसको छोड़ दे यहां देखना जोकर नंबर वन और जोकर नंबर टू की शादिया हो रही है पूरे शेयर का एंटर्टेइन्मेंट हो रहा है तू भी एंजॉय करना क्यों मूँ फुला के बैठा है प्रिया आज मेरी शादी है आज तो मुझे बख्ष दो प्लीज फोन रखो केके सौमय को नहीं भूल पा रहा है अगर अगर मेरी बेटी हुई तो उसका नाम मैं सौम काका टेंचन मतलो पहला एक्सपीरियंस है ना समझाता हूं उसे शगूर की थाली लाओ हलो बेवकूफ आदमी जिस लड़की के लिए तू सिंबू को किड्नैप करवा रहा था वो लड़की मेरे कबजे में है दस लाख लेकर चुप चाप मेरे पास आजा और हां पुलिस क पास जाने की गल्ती की तो भूल जाना अस लड़की को समझा मेरी बार मर गए यार सॉम्या को ठाकर ले गए क्या बोला तू सॉम्या किटनैप हो गई है चलो चलो यह क्या अरे मेरी शादी क्या हो रहा है लाइट जा रही है लेट्स टेक सिंबू आयू रेड़ी क्या समस्या है आप लोगों की जब उससे प्यार था तो उसके आगे पिछे दुम हिला कर घूमते थे पर जब आज वो बेचारी इतनी मुसीबत में है तो किसी और का सहारा ले रहे है खुद को किसी के काबिल हो ये साबित करके दिखा दो और ये मौका आज उपर वाले ने तुम लोगों को दिया है जो अपनी लड़ाई खुद लड़ता है न वही अस्वी हीरो होता है शेवा अरे डेविड बो लोग आगे अरे आगे तीनों लोग पैसे लाए हो क्या ओके फाइटर्स रेडी तुमें से पूछ रहा हूं पैसे किदर है पैसे लाँ पंच इस बर पैर क्या कर रहा है आया तप्से चिल्दा रहा है क्या हो गया यार किर एपैसा किदर है बताओ न मुझे अरे पैसे देते क्यों नहीं है है क्या पिशुब यह! है अ're लुझता है यह आंगवा है कि और गया आ जया नुद है sampai हा उर हा यह आurez अहा उर अ हुझता है और जबाल है है पाहँ अहाँ । है हँप फ करुद्ट अरे लगता है यह पांगा लोद आ अरे बीच में से हट जाना चाहिए ना जाल बीच में सुम्या तुम ठीक तो हो ना जली से खोलो पहले तुझे ही खलास करता हूँ अरे ये क्या कर रहा है चौट चौट हुव है M funcion अर खिया करे दो टूझे तूए जब आप दो आप आप अप आप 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 बहुत दर्द हो रहके सौम्या सौरी सौम्या हमरी वज़े से तुम्हें कितना प्राबलम हुआ तुम्हें अगर कुछ हो जाता न तो मैं मैं तो बर जाता सौम्या नहीं मारे लिए इस संभू को कितना समझाया है हम लोग ने उन्होंने आने से मना कर दिये शिवा मुझे सिर्फ तुम से प्यार है शिवा सौम्या आप लव यू शिवा सौम्या आप लव यू हम ने पजी मार लिए जाए पाइटर के मजा आ गया oh तेरा भी पत्ता कट हो गया, Soamiya ने मेरा हे पत्ता कट कर दिया,机ुमेडियन बन कर रहे गे…… फिरो नहीं बन सकते, चल हमारी फेकटध डाउन हो चुकी है कुछ नहीं होगा हुगा, कुछ भेमेडयन है, हम potato है प्रिया सेटिंग करता हूँ अलो प्रिया आज क्यों नहीं पोन काट आज फोन नहीं काटूँगा तुमारे लिए मेरा दिल धड़क रहा है आइ लव यू प्रिया मैं पावर बोल रहा हूं अमित का नंबर नहीं है रॉंग नंबर फोन नहीं है करें ले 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 लेगा है करें झाल झाल